सब्सक्राइब कीजिए एसेट योगी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार मेरा नम मुकुल है और एसेट योगी में आपका स्वागत है जहां हम फाइनेंस की नॉलेज को लॉक नहीं अनलॉक करते हैं इस वीडियो के अंदर हम वर्किंग कैपिटल की कैलकुलेशन को समझेंगे एक एक एक्जामपल से ये वीडियो एक सीरीज का पार्ट है जिसके अंदर हम working capital management के बारे में discuss कर रहे हैं मैंने पिछले वीडियो में working capital operating cycle के बारे में discuss किया था अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजे आपको link नीचे description में मिल जाएगा इस वीडियो के अंदर हम working capital का concept थोड़ा सा और detail में समझेंगे उसका क्या formula होता है और उसकी क्या calculation होती है तो आप इस वीडियो को last तक जरूर देखेगा चलते हैं सीधा blackboard की तरफ एक बर quick recap कर लेते हैं तो अगर आप किसी भी manufacturing industry के अंदर है तो आप पहले raw material procure करते हैं लेट से आपको खरीदने और उसको store करने में 30 दिन लग जाते हैं फिर आप manufacturing करते हैं तो work in progress का time लेट से करीब 10 दिन होता है फिर वो finish goods बन जाते हैं तो आपको करीब 20 दिन लगते हैं उसको warehouse में रखते हैं आप 20 दिन के लिए उसको उसके बाद वो sale होती है और sales होने के बाद 30 दिन के अंदर आपके जो retailers और wholesalers हैं वो पैसा देते हैं तो यह जो आपकी total cash to cash cycle है यह करीब 90 दिन की बन जाती है आपको 3 महीने बाद अपना पैसा वापस मिलता है तो इसी को हम working capital कहते हैं जो आपका पैसा फस जाता है चलिए अब हम इसकी calculation समझते हैं कि इसका formula क्या होता है exactly उसके पहले एक बार आप यह समझे कि यह जो आप raw material, work in progress और यह जो finished goods है यह सारी basically आपकी inventory है और यह जो inventory है यह अलग-अलग type की inventory है तो आपको raw material की cost प्लस work in progress की जो inventory है प्लस finished goods की जो inventory है यह total add करनी होती है तो यह तो हो गई inventory, यह होता है आपका जो debtors होते है इन्हें हम accounts receivable कहते हैं तो यह पैसा क्योंकि आपको immediately नहीं मिल रहा है यह आपके accounts receivable में आ जाते हैं और बाकी cash position जितना भी आपके पास exact cash पढ़ा हुआ है वो आपकी cash position हो जाती है चलिए अब हम working capital का formula देखते हैं तो working capital actually है क्या working capital आपका वो amount है जो आपको day to day operations run करने के लिए पैसा चाहिए अपने business के अंदर राइट इसके बारे मैं मैं already बात कर चुका हूँ हमने ये operating cycle के अंदर भी देख लिया था अब इसका formula होता है working capital is equal to current assets minus liabilities ये current liabilities है तो basically current assets minus current liabilities आपकी working capital होती है और current assets क्या होते हैं current assets वो assets होते हैं जो एक operating cycle के अंदर cash के अंदर convert हो जाते हैं operating cycle हमने already समझ ली है तो cash to cash cycle जो है वो आपकी तीन महीने की थी तो तीन महीने के अंदर वो assets basically आपके cash में convert हो गए या फिर maximum एक साल के अंदर convert हो जाते हैं अगर एक साल से जादा में कोई cash में convert होता है तो उसे हम current asset में नहीं लेते हैं हम उसको fixed asset के अंदर लेते हैं तो यह difference यहाँ पर आपको clear हो गया तो अब current asset में क्या क्या आता है आपका current asset में एक तो आपका cash आ गया जो आपको के पास hard cash है या तो cash आपके office के अंदर रखा है या फिर आपके company के bank account में रखा है दूसरा होता है आपका accounts receivable accounts receivable मैं आप से already बात कर चुका हूँ तो यह जो basically आपके debtors हैं जिनको आपने माल उधारी पे दिया है retailers है wholesalers हैं वो basically आपके accounts receivables हो जाते हैं क्योंकि आपको वो पैसा immediately नहीं मिल रहा है लेकिन मिलना है तो वो cash में convert हो जाएगा 30 दिन में हो जाएगा 25 दिन में हो जाएगा जितना भी आपका time period है जितने के लिए जितने भी time के लिए आप credit देते हैं फिर होती है आपकी inventory तो inventory जैसा मैंने आपको पहले समझाया कि आपको raw material की अलग inventory count करनी होगी work in progress का stock और finished good का total मिला के इनकी जो value होगी वो add करनी होग तो आपके ये current assets निकल के आ जाएंगे फिर current liabilities होती है जो basically आपके accounts payable होते हैं अब accounts payable for example आपका जो supplier है वो भी आपको credit दे सकता है तो आप उसकी payment बाद में करेंगे तो आपको वहाँ से basically credit पे माल मिल गया तो आपके वो हो गए accounts payable तो ये आपके creditor होते हैं जो basically जिनको आपको पैसा वापिस करना होता है तो ये होता है working capital का formula अब हम इसको थोड़ा सा example से समझते हैं कि working capital का इतना importance क्यों है current assets minus liabilities यहाँ पर मैं फिर से दुबारा से लिख देता हूं current assets minus current liabilities है ये तो एक example समझते हैं माली जे एक sports की दुकान है और वहाँ पे एक cricket academy उनकी एक customer बनने की कोशिश करती है वो उनके पास आती है और कोई cricket academy से आता है और कहता है कि हमें 10 cricket balls चाहिए अब ये जो sports का owner है ये सोचता है कि मैं इतना ज्यादा पैसा क्यों लगाऊं मैं खाली 50,000 cash से start करूँगा right तो वो सोचता है कि देखिए मेरे को 1000 रुपे की ball पढ़ती है let's ये उसकी cost है ये उसका price है right तो finished goods का 10 cricket ball का 1000 रुपे उसकी cost हो गई और price हो गया 1500 तो अब यहाँ पे उसने कुछ भी पैसा invest नहीं किया है तो वो just in time पर operate करता है कि जैसे भी जैसे ही order आएगा मैं उसी time पर order place करूँगा और मैं उसको माल को बेच दूँगा लेकिन real life में ऐ inventory बिल्कुल zero रख रखी है उसके let's say cricket का कोई equipment नहीं है उसके पास right तो वो कहता है कि भाई ठीक है ये 10 cricket ball है तो वो एक उसके पास जाता है कि भाई यह order place करता है factory के पास कि आप विरको 10 cricket balls भेज दीजे तो वो कहते है ठीक है जी भेज देते हम आप हमें बस थोड़ा सा time द कीजे आपके पास let's say 7 दिन के बाद ये 10 cricket ball पहुँच जाएंगी अब क्या ये cricket academy 7 दिन तक वेट करेगी खाली 10 cricket ball का definitely not ये एक दूसरे store के पास जाएंगे store 2 के पास और immediately खरीद लेंगे तो यहाँ पे there is no order यहाँ पे तो कोई business ही नहीं हुआ उसका inventory एकदम zero है उसके पास right तो accounts receivable का कोई मतलब ही नहीं है ना कोई business हुआ ना कोई खरीदारी ना कुछ बेचा accounts receivable zero हो गए accounts payable भी zero हो गए right क्योंकि अब ये अगर sports वाली दुकान के पास अगर उसके पास कोई order ही नहीं आया तो ये वाला order भी उसको cancel ही करना पड़ गया ना कुछ उसको ने खरीद capital तो कम थी लेकिन profit भी इनका भाई साब का zero हो गया अब क्या हुआ cricket academy दुबारा से एक महीने बाद इस store के पास आती है same order place करती है 10 cricket ball का same चीज है cost 1000 रुपे है price 1500 रुपे है लेकिन अब ये जो भाई साब है sports के दुकान के जो owner है वो थोड़े से smart हो जाते हैं वो अब inventory manage कर शुरू कर देते हैं वो कहते हैं यार ऐसे तो अगर मैं माल रखूंगा ही नहीं अपनी दुकान के अंदर तो मेरा माल बिकेगा कैसे तो वो inventory कहता है कि भाई मैं दो लाग रुपे invest करता हूं अपने business के अंदर 50,000 रुपे तो मैंने cash रखे ही हुए हैं दो लाग extra invest करता अब उसने दो लाग रुपे की inventory मैनेज करनी शुरू कर दी तो ये देखें inventory इसने जैसे दो लाग रुपे की रखी अब क्या हुआ यहाँ पे इसने माल बेचा 1500 रुपे का और इसकी cost थी उसकी 1000 रुपे तो अब इसको जो ये 1500 रुपे मिले ये इसकी cash position change हो गई और 1500 रु माइनस हो जाएंगे तो अब inventory कितने की बजगे उसके पास 1,99,000 की accounts receivable कुछ नहीं है zero है क्योंकि इन्होंने cash payment कर दी छोटा साई order था कोई दिक्कती नहीं हुई accounts payable भी यहाँ पे zero है किसी तरीके की कोई liability नहीं है cash में सारा का सारा सौधा हो रहा है तो networking capital कितनी हुई cash position आ आप inventory add कर दीजे 1,99,000 की प्लस आप accounts receivable zero है और accounts payable भी zero है तो माइनस zero कर देते हैं हम तो यहाँ पे networking capital कितनी हो गई 2,50,500 रुपे इसने initially 0,500 रुपे लगा रखे थे तो यह जो इसका बाकी का है 500 रुपे यह इसका profit आ गया तो अब यहाँ पे देखिए फायदा क्या हो र कर दिया लेकिन इसको profit कम आ रहा है राइट इस case के अंदर चलिए अब हम देखते हैं अगर मान लीजे यह order बड़ा होता तो कैसे scenario change होता अब for example अब यह let's say अगले महीने cricket academy फिर आती है और इस बार कहती है कि हम तुमको cricket kits order करना चाहते हैं let's say पुरी की पुरी 10 cricket kits order करना च इसकी cost total मिलाके 1,50,000 हो जाती है 15,000 रुपे की एक kit आती है तो 10 cricket kit जो है वो 1,50,000 रुपे की हो जाती है तो उनकी cost जो है उसको 1,00,000 रुपे की पड़ती है तो इस case में क्या होगा तो देखिए यहाँ पे order size बढ़ गया cash position उसकी अभी भी 50,000 रुपे है inventory उसने 2,00,000 गई 1,00,000 रुपे लेकिन अब यह जो cricket academy है यह उसको कहती है कि यह 1,50,000,000 रुपे हम आपको immediately नहीं देंगे inventory तो माइनस हो गए inventory उसने समान तो हाथ क्या हाथ दे दिया लेकिन अब cricket academy कहती है कि यह आप हमको यह जो समान है यह credit पे दे दीजे हम आपको पैसा 30 दिन के बा होंगा इनके साथ relation तो बना नहीं है फिर वो दे देता है लेकिन उसके पास cash position तो 50,000 रह गई एक लाग रुपे उसके extra निकल गए राइट तो अब उसके accounts receivable कितने हो गए 1,50,000 रुपे तो यह जो डेड़ लाग रुपे थे इसके यह accounts receivable बन गए यह उसने credit पे माल बेच दिया accounts payable अभी भी उसके 0 है उसने किसी और से कोई उधारी नहीं ले रखी तो अब networking capital हमारी कितनी हुई 50,000 का cash हो गया plus हमारी inventory हो गई एक लाग की अब जो हमारे पास एक लाग की inventory बची है plus account receivable हो गए हमारे 1,50,000 के minus account payable अभी भी 0 है तो यह total मिला के हमारी कितनी working capital हो ग तो यहाँ पे उसका basically profit बन जाएगा 50,000 रुपे अभी उसको profit नहीं हुआ है जब तक 30 दिन तक उसका पैसा फसा हुआ है तब तक कोई profit नहीं हुआ है लेकिन अब देखिए उसको 3,000,000 रुपे चाहिए अब उसकी working capital काफी high हो चुकी है जो पहले 5,000,000 हो रही थी अब वो manage करने के तीन लाग रुपे चाहिए उसको अपना business manage करने के लिए तो अब वो थोड़ा सा और smart बनता है अब देखते हैं वो fourth case के अंदर क्या change करता है एक और महीने बाद cricket academy फिर से 10 cricket kit का order place करती है same 1,500,000 रुपे का order है तो अब क्या करता है वो cash position उसकी 50,000 है inventory definitely उसकी 1,000, की minus हो जाएगी यह जो 1,000,000 की cost है तो inventory अभी उसकी कितनी बची 1,000,000 रुपे की बची है उसके पास accounts receivable वो ठीक है credit पे उसको माल दे देता है दुबारा से कि ठीक है जी मैं 30 दिन बाद आप से पैसा ले लूँगा अब यहाँ पे accounts payable में थोड़ा सा scene change करता है वो कहता है कि अगर मैं इसको credit पे 30 दिन के लिए दे रहा हूँ तो मैं cricket equipment factory से भी तो 30 दिन का credit ले सकता हूँ अगर मैं उनको इतना बड़ा order place कर रहा हूँ अगर हर महीने तो मैं उनसे भी credit लूँगा तो वो उनके पास जाता है कि आप मुझे credit दे दीजे अब यह वाली equipment factory भी कहती है कि भाई यह sports owner काफी मेर को business देता है तो definitely हम इसको थोड़ा सा credit दे सकते हैं तो यह भी credit period 30 दिन के लिए तयार हो जाती है लेकिन sports वाला कहता है कि आप मेरी पूरी की पूरी inventory credit पे दो तो जितने भी 2,00,000 रुपे की inventory थी जो यह इस factory से ले रहे थे यह पूरी की पूरी ले 30 दिन के लिए जो amount था वो 2,00,000 रुपे का इन्होंने accounts payable बना लिया आपने लिए राइट तो अब क्या होगा working capital कैसे calculate होगी तो basically 50,000 रुपे तो आपके हो गए cash के inventory हो गई आपकी यहाँ पे plus 1,00,000 रुपे की और plus 1,00,000 रुपे के हो गए आपके accounts receivable यहाँ पे minus अब य यहाँ पे देखिए कि कितना हो गया हमारा networking capital यहाँ पे हमारी working capital कुल मिलागे एक ही लाग रुपे हुई अब देखिए यह businessman अब actually smart businessman बन गया है profit अभी भी उसको 50,000 रुपे का आएगा राइट तो अब देखिए scene कैसे change हो गया यहाँ पे अब यह working capital काफी कम maintain कर रहा है औ profit इसको अब भी 50,000 का आ रहा है तो अगर हम quick recap करें कि हुआ क्या है case 1, case 2, case 3, case 4 में पहले case के अंदर cash position थी वो कह रहा था कि जब भी order place होगा मैं तभी order करूँगा तो ऐसे उसको business ही नहीं मिल रहा था right तो working capital तो बहुत कम थी लेकिन उसका profit 0 था so less working capital no profit case 2 के अंदर क्या ह हुआ वो business कम कर रहा था खाली 1500 रुपे का उसने समान बेचा छोटे orders थे जो अपनी inventory से वो काफी असानी से manage कर पा रहा था right लेकिन उसकी working capital तो काफी high maintain हो रही थी profit उसको कम आ रहा था so more working capital and less profit तीसरे case में क्या हुआ उसके orders भणने शुरू हो गए और लेकिन उसकी working capital requirement भ बहुत जादा block हो रहा है case 4 के अंदर एकदम smart investment उसनी करनी शुरू कर दी smart business apply करना शुरू कर दिया और उसने basically working capital खाली 1,00,000 की maintain करनी शुरू करी और profit उसे तब भी 50,000 का आ गया so less working capital and more profit इसी को हम कहते है smart company या smart business तो अब आप अपने आप decide कीजिए कि आप कौन से quadrant में रह उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इसको like और share जरूर कर लें अगर आपके कुछ suggestions है या आपको topic suggest करना चाहते है future videos के लिए या आप अपना कोई भी विचार share करना चाहते है community के साथ तो आप नीचे comment कर सकते हैं मैं हर रोज finance और investment related interesting topics यहाँ पर share करता रहता हूँ इस channel पर तो अगर आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो नीचे से subscribe करके अपने phone में bell icon को जरूर प्रेस कर लें जिससे आपको मेरे latest video का notification मिल जाए तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक सीखते रहें कमाते रहें और हमेशा की तरह खुश र हमें तरह तक सीखते हैं से जीचे से लिंग से तक समय देशा का बादाए इस ने से रहें किया किया है।